अड़दिया बनाने के लिए सिर्फ एक ही बात का ध्यान रखना होगा, अगर चाशनी परफेक्ट बनी तो अड़दिया भी परफेक्ट बनेंगे। नमस्कार दोस्तों, Dharmis Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही आसान विधि से और परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ अड़दिया बनाएंगे। आज हम जो अड़दिया बनाएंगे वो चाशनी बनाकर बनाएंगे। अगर आपको बिना चीनी बिना चाशनी की झंझट अड़दिया बनाना हो तो वो अड़दिया भी मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है, जो मैंने गुड़ के साथ बनाया था, तो वो रेसिपी भी आप देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना विंटर स्पेशल adadiya recipe.
Adadiya बनाने के लिए सबसे पहले एक कप काजू बादाम को मिक्सी जार में डालकर इस तरह से दरदरा पीस लेंगे। अब पैन में दो जावित्री के फूल, एक इंच दालचीनी, आधा टेबलस्पून लौंग, आधा जायफल, एक टीस्पून साबुत काली मिर्च और एक टीस्पून इलायची के दाने लेंगे। अब इसे हल्का सा भून लेंगे। बस दो से तीन मिनट हम इसे चलाते हुए भून लेंगे। तो यहाँ हमने खड़े मसालों को अच्छे से भून लिया है और मसालों को बिल्कुल ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने के बाद मिक्सी जार में निकाल लेंगे और साथ ही साथ इसमें एक टेबलस्पून सौंठ पाउडर भी ऐड करेंगे और महीन पीस लेंगे। पीसने के बाद हमें मसालों को छानना पड़ेगा। अब पैन में एक कप घी गर्म करने के लिए रखेंगे। मुझे अड़दिया में घी ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने यहाँ एक कप लिया है। आप चाहे तो पौना कप घी भी ले सकते हो, लेकिन अड़दिया बनने के बाद घी बाहर निकलना चाहिए, तभी अड़दिया परफेक्ट बनेंगे। तो यहाँ हमारा घी पिघल गया है। अब उसी के साथ हम 250 ग्राम दरदरा पिसा हुआ उड़द का आटा ऐड करेंगे। अब इसे चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। मैंने यहाँ रेडीमेड अड़दिया का आटा लिया है, तो ये दरदरा ही है, लेकिन अगर आपके यहाँ इस तरह का उड़द का आटा नहीं मिलता तो आप उड़द दाल को हल्का सा भून लीजिए और ठंडा कर लीजिए और उसके बाद इसे मिक्सी जार में पीस लीजिए, तो आपका अड़दिया बनाने के लिए आटा रेडी हो जाएगा। गैस की आंच मध्यम रखेंगे और लगातार चलाते हुए भून लेंगे। भूनने में हमें आठ से दस मिनट लगेंगे। यहाँ आप देख सकते हो कि उड़द का आटा बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब गैस की आंच बिल्कुल धीमी कर देंगे और इसी मिश्रण में हम वन फोर्थ कप गोंद ऐड करेंगे। मिश्रण काफ़ी गर्म है तो गोंद अच्छे से फ्राई हो जाएगा। यहाँ आप देख सकते हो कि गोंद भी अच्छे से फूल गया है, मतलब अच्छे से फ्राई हो गया है।
अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स पीस कर रखे थे वो भी ऐड करेंगे और हमने जो मसाला पीसा था वो भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे और कुछ सेकंड के लिए इसे भून लेंगे।
हमें इसे ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है, बस 10 से 15 सेकेंड ही हम इसे भुनेंगे। अब इस मिश्रण को हम गैस से उतार लेंगे और 15 से 20 मिनट के लिए इसे ठंडा होने देंगे। मिश्रण थोड़ा सा ठंडा होना चाहिए, उसी के बाद हम इसमें चाशनी ऐड करेंगे, तभी अड़दिया परफेक्ट बनेंगे। मिश्रण जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब वो सारा घी जो इसमें एक्स्ट्रा था वो सब सोख लेगा। तो यहाँ आप देख सकते हो कि इसमें घी की मात्रा बिल्कुल नहीं दिख रही, तो ये हमारा मिश्रण परफेक्ट है। अब ये मिश्रण ठंडा हो रहा है तब तक हम चाशनी बना करके तैयार करेंगे। और चाशनी बनाने के लिए पैन में 230 ग्राम चीनी लेंगे और आधा कप पानी ऐड करेंगे। अब इसे चलाते हुए उबाल लेंगे। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हो तो जितना उड़द का आटा लिया है उतनी ही चीनी ऐड कर सकते हो। अब चाशनी को बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस उबाल आने के बाद दो से तीन मिनट ही लगेंगे। और चाशनी को थोड़ी-थोड़ी देर में चेक करना ज़रूरी है। अगर थोड़ी सी भी ज़्यादा उबल गई तो अड़दिया बहुत ही हार्ड हो जाएगा। तो यहाँ हम कुछ सेकंड उबालने के बाद एक बार चेक करेंगे। यहाँ आप देख सकते हो कि चाशनी में तार नहीं बन रहा, तो अभी हमें इसे कुछ सेकंड और उबालने की ज़रूरत है। कुछ सेकंड के बाद हम इसे फिर से चेक करेंगे और तब हम गैस बंद कर देंगे, क्योंकि अगर गैस चालू रहा और हम चेक करते रहेंगे तब तक चाशनी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। अब यहाँ आप देख सकते हो कि चाशनी का छोटा सा तार बन रहा है, लेकिन इसे अगर हम ज़्यादा लंबा खींचेंगे तो तार टूट जाएगा। तो यहाँ हमारी आधे तार की चाशनी बन गई है। तो ये चाशनी अड़दिया बनाने के लिए एकदम परफेक्ट है। तो इस चाशनी को हम अड़दिया के साथ ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। मिलाते मिलाते मिश्रण थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए। अगर ऐसा ना हो तो मिश्रण को चार से पाँच सेकंड के लिए गैस पर चला लीजिए, तो ये परफेक्ट हो जाएगा। अब इस मिश्रण को घी लगाए हुए टीन में निकाल लेंगे। आप चाहे तो थाली का यूज़ भी कर सकते हो। अच्छे से स्प्रेड करेंगे और बारीक कटे हुए काजू बादाम से गार्निश करेंगे। अब गरम-गरम अड़दिया में ही कट्स लगा देंगे, क्योंकि अड़दिया थोड़ा सा भी ठंडा हो जाएगा तो ये थोड़ा सा सख्त हो जाएगा और कट्स लगाने में परेशानी हो सकती है। तो यहाँ हमने अड़दिया में कट्स लगा दिए हैं। अब इसे बिल्कुल ठंडा होने देंगे। तो यहाँ हमारा अड़दिया रेडी है, लेकिन खाने के लिए थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि अड़दिया को पूरी तरह से ठंडा होने में दो से तीन घंटा लगता है। और तीन घंटे के बाद हम अड़दिया को टिन से निकाल लेंगे। देखकर ही लगता है ना दोस्तों कि हमारा अड़दिया बहुत ही अच्छा बना है और बिल्कुल दानेदार बना है। और आप इस अड़दिया को महीनों तक स्टोर करके खाने में यूज़ कर सकते हो, क्योंकि हमने इसे बिना मलाई, बिना मावा या बिना दूध के बनाया है, तो अड़दिया ख़राब होने का कोई चांस ही नहीं है। दोस्तों, इस आसान सी हेल्दी अड़दिया रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैं धर्मी फिर मिलूंगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।